जय हिंद। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये जो panji two आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये आप अपने मोबाइल या कंप्यूटर से कैसे निकाल सकते हैं। ये वही जमाबंदी पंजी है जिससे आपको रसीद आप कटाते हैं और कर्मचारी के पास देखने जाते हैं तो वो आपको देखने नहीं देता है या आपको उसकी कॉपी निकालने में परेशानी होती है। हालांकि इससे पहले हम इसको प्राप्त करने का एक और वीडियो बना के अपने चैनल पर दे दिए हैं, आप यहां पर उसको देख सकते हैं। इसमें हम कुछ और तरीका बताए थे, लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि इस जमाबंदी पंजी को आप ऑनलाइन अपने मोबाइल या कंप्यूटर से कैसे निकाल सकते हैं। और सिर्फ आप अपना ही नहीं, यदि आपको नंबर उम्बर नहीं पता है तो आप अपने मौजा के नाम से भी या अपने मौजा के अनुसार भी समस्त जमाबंदी पंजी को देख सकते हैं। आप यहाँ पर देखिए, हमारे पास पूरा का पूरा पंचायत का हमने लोड कर लिया है और सिर्फ एक ही नहीं, पूरे पंचायत में जितने भी जमाबंदी पंजी होंगे वो टोटल आप बड़ी ही आसानी से देख सकते हैं। तो इसको कैसे डाउनलोड करना है, इसको आप देखने के लिए इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। हम लाइव आपको लास्ट तक डाउनलोड करके दिखाएंगे कि इसे आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं। इस जमाबंदी पंजी को डाउनलोड करने के लिए या आपको देखने के लिए, हाँ, एक चीज़ हम यहाँ पर और आपको बताना चाहते हैं कि यदि आप ये एक कॉपी की तरह डाउनलोड करना चाहते हैं, वेब कॉपी की तरह, तो इसको भी आप कर सकते हैं। यदि आप इसका चाहते हैं कि ऑनलाइन ही आप सर्टिफाइड कॉपी निकाल लें तो वो भी आप निकाल सकते हैं। आपको हम दोनों प्रोसेस अभी बताएंगे, इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। इस जमाबंदी पंजी को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आ जाना है। यह पेज खुलेगा और इस पेज पर आपको यहाँ भू मानचित्र पर क्लिक करना है। भू मानचित्र पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का एक पेज खुलेगा और सबसे पहले आपको यहाँ पब्लिक लॉगिन पे जाना है। हम यहाँ पर पहले से लॉगिन हैं इसलिए हमको लॉगिन ले लिया, लेकिन आपको यहाँ पर इसमें आपका अपना मोबाइल नंबर डाल के और इसमें को एस्केप करके तो सबसे पहले रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने का और लॉगिन करने का सेम प्रोसेस है। रजिस्टर करने के लिए भी आप अपना मोबाइल नंबर डाल के लॉगिन करेंगे तो ओ टी पी आएगा। ओ टी पी सबमिट करने के बाद एक पॉपअप दिखेगा सक्सेस का, और इसके बाद आपको पब्लिक लॉगिन पर दोबारा से क्लिक करिएगा और ओ टी पी डाल के सबमिट कर दीजिएगा। लॉगिन हो जाने के बाद आपको कुछ इस प्रकार का डैशबोर्ड दिखेगा और इसमें आपको सबसे पहले यहाँ पर जाना होगा जमाबंदी पंजी पे। यहाँ पे दो जमाबंदी पंजी है, एक जमाबंदी पंजी सिंपल है और एक जमाबंदी पंजी डिजिटाइज है। यानी कि आपको ये डिजिटाइज वाला पे नहीं जाना है, आपको ये सिंपल जमाबंदी पंजी पे जाना है, तभी वो आपको पुराना वाला दिखेगा।
तो आप यहाँ पर जमाबंदी पंजी सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप अपना ऑफिस सेलेक्ट करेंगे, जिसमें revenue and land reform department already select रहेगा। के बाद यहाँ से आप अपना ज़िला सेलेक्ट करेंगे। हम यहाँ से कोई भी एक ज़िला सेलेक्ट कर लेते हैं। आप अपने हिसाब से आप अपना ज़िला सेलेक्ट करिएगा। यहाँ से आप अपना अंचल ऑफिस सेलेक्ट करिएगा। यहाँ से आप अपना मौजा सेलेक्ट करिएगा। यहाँ पर थाना नंबर ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ पर आप अपना नाम भी डाल सकते हैं, यानी जिसके नाम से जमाबंदी पंजी है उसका नाम से खोज सकते हैं। खाता नंबर पता है तो खाता नंबर डाल सकते हैं, खेसरा नंबर पता है तो खेसरा नंबर डाल सकते हैं। यदि आपको पूरे पंचायत का देखना है तो आप इन सबको छोड़ दीजिए। ये तीनों नीचे वाला को पार्टी नेम, खाता नंबर और खेसरा नंबर को छोड़ दीजिए और आगे यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर दीजिए। सर्च पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर हमको दिखाएगा कि तीन पुस्तक जो है इसका ऑलरेडी यहाँ पे अपलोडेड है। यहाँ से छोड़ के भाग के जाके यदि आप अभी से करना शुरू कर देते हैं तो फिर ये आपकी जिम्मेदारी है, इसलिए आगे देखिए, फिर नहीं मिलेगा तो उसका भी हम उपाय बताएंगे कि जिसका नहीं होगा उसको क्या करना है। यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट फॉर डाउनलोड कॉपी पे नहीं जाना है, यहाँ पर आपको पी डी एफ फाइल पे जाना है। व्यू पी डी एफ फाइल आपको ये पीला कलर में आपको दिख रहा है, view P D F file. Mobile से आइएगा तब भी, कंप्यूटर से आइएगा तब भी आपको सेम इसी प्रकार का पेज दिखेगा, कोई इसमें घबराने की बात नहीं है। यहाँ पर आप व्यू पी डी एफ फाइल पे क्लिक करेंगे। व्यू पी डी एफ फाइल पर क्लिक करने के साथ ही आप देखेंगे कि वेब कॉपी डाउनलोड होना शुरू हो गया और यहाँ पर देखिए सारा हमारा पेज डाउनलोड हो रहा है धीरे धीरे करके। हम थोड़ा सा यहाँ पर वेट कर लेते हैं। हमारा अभिलेख डाउनलोड हो चुका है और आप यहाँ पर देखेंगे कि इसमें ये Panji 2 है और आप देख सकते हैं कि पूरे पंचायत का हमको डाउनलोड हो गया है। इसमें से आप अपना खोज लेंगे वन बाय वन करके, जो भी आपका हो। जैसे मुझे ये वाला हमको चाहिए, यानी ये वाला आपका है, तो आप यहाँ पर देखेंगे पेज नंबर पंद्रह पे है और टोटल ये आठ सौ बावन का पेज का है और इसमें आपका ये पंद्रह नंबर पे है। आप देखेंगे जैसे हम इसको नीचे करेंगे तो अगला आएगा तो ये सोलह हो जाएगा और उससे भी नीचे करेंगे तो ये सत्रह हो जाएगा। मान लिया जाए हमको इसी को डाउनलोड करना है तो आप यहाँ से, यदि आप इसका सर्टिफाइड कॉपी चाहते हैं, यानी आप इसका सर्टिफाइड कॉपी चाहते हैं जिस पर डिजिटलाइज सिग्नेचर हो और आप इसको लीगली यूज करना चाहते हैं, तब आपको यहाँ पर रिक्वेस्ट फॉर डाउनलोड कॉपी पे जाना होगा। यहाँ पे आपका नाम जो भी रजिस्टर्ड किए हैं उसका डिटेल सारा दिख जाएगा। दिख जाने के बाद हमारा जो है पेज नंबर था वहाँ पे, जिस पेज पर आपका था वहाँ उस पेज नंबर को मान के चलिए हम सत्रह वाला को डाउनलोड करना है तो हम सत्रह डाल दिए। यदि और आपको चाहिए तो यहाँ पर आप कोमा लगाएंगे और इसके बाद इसमें अठारह डालेंगे, यानी जिस पेज पर आपका है सत्रह की जगह पच्चीस भी हो सकता है आपका, आप अपने हिसाब से देखिएगा। यहाँ पे दिख रहा है ये सॉफ्ट कॉपी, ये आपको बाय पोस्ट या किसी और माध्यम से नहीं भेजा जाएगा, ये आपके मोबाइल या कंप्यूटर पर ही भेजा जाएगा।
यहाँ पर जो है विथ डिजिटल सिग्नेचर, यदि आप डिजिटल सिग्नेचर चाहते हैं उस पर, तब आपको दस रुपया पर पेज के हिसाब से आपको पैसा देना होगा और पंद्रह रुपया इसका सर्विस चार्ज आपको देना होगा एक पेज के लिए। यदि आप दो पेज करिएगा तो ये पैसा डबल हो जाएगा, ठीक है, यानी पच्चीस रुपया आपको इसके लिए पेड करना होगा। और यहाँ पर सेंड एप्लीकेशन जैसे ही आप करिएगा तो आपको एक रेफरेंस नंबर दे दिया जाएगा और उस रेफरेंस नंबर के आधार पर आपको वो एक से दो दिन के अंदर अंदर प्रोवाइड करा दिया जाता है। और आप जो रजिस्टर्ड किए हैं उस मोबाइल पर मैसेज भी आ जाएगा आपको। इस प्रकार से आप प्राप्त कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि हमको ये पैसा लगा के नहीं चाहिए, हमको केवल देखना है, हम इसका लीगली उपयोग नहीं करेंगे, हम केवल देखना चाहते हैं। तो देखने के लिए यहाँ पर आपको हम सिंपल सी बात है, यहाँ पर आप इस पेज को अपने स्क्रीन के हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। जब ये एडजस्ट हो जाए तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। स्क्रीनशॉट लेकर के आप उसको प्रिंट करवा सकते हैं। यहाँ पर कोई डाउनलोड की व्यवस्था यहाँ पे नहीं दिया गया है, आपको स्क्रीनशॉट लेकर के इसे डाउनलोड करना होगा। अब हम बात करते हैं उनके लिए जिनका इसमें नाम नहीं आ रहा है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, बाद में आप कमेंट करिएगा मेरा नहीं मिल रहा है, मेरा नहीं मिल रहा है। यदि आप यहाँ तक बने हुए हैं तो आपको तो दिक्कत नहीं होगा, जिसको जो छोड़ के चला गया उनके लिए परेशानी का सबब बनेगा, नहीं मिलेगा फिर वो कमेंट करते रहेगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ तक तो ठीक है, जब आप यहाँ पर सेलेक्ट करिएगा कुछ जिला, जैसे इसमें देखिए आप अररिया नहीं आ रहा है। अब अररिया के लोगों को कैसे निकलेगा, उसके लिए दूसरा उपाय उसको अपनाना होगा। यदि आपका नाम, जिला का नाम आ भी रहा है इसमें, अब मान लिया जाए कि यहाँ पर देखिए अब मौजा इसमें नहीं आ रहा है, जिला आ गया, अंचल का कार्यालय हम मान के चलिए ये टिकरी सेलेक्ट करते हैं तो इसमें मौजा ही नहीं है, इसमें थाना नंबर ही नहीं आएगा, यानी कि इसका अपलोड नहीं हुआ है। यदि यहाँ पे सूची में आपका नाम, आपके ज़िला का नाम नहीं है, या फिर यहाँ पे आपका अंचल का नाम नहीं आ रहा है, यदि अंचल का नाम आ रहा है तो मौजा का नाम नहीं आ रहा है, यदि यहाँ तक आ रहा है सर्च करते हैं तब आपको दिखाता है कि रिजल्ट not fund, ठीक है, तो ऐसी परिस्थिति में आपको क्या करना है। हमने जैसे ही बिना मौजा का यहाँ पे सेलेक्ट किया, यानी कि मौजा नहीं दिया, तो क्या हुआ कि पूरा अंचल का आ गया। अब पूरा अंचल में, इसमें पूरा अंचल में जितने मौजा हैं उस सब का लिस्ट आ गया। आप ऐसे करके भी देख सकते हैं, लेकिन जिस मौजा का नाम यहाँ पे नहीं आएगा उसका आपको नहीं मिलेगा। इस चीज़ को आप ध्यान में रखिए। यदि नहीं मिलता है आपका, चाहे कोई भी रीजन हो, यदि यहाँ से आपका डिजिटल रूप फॉर्म में नहीं मिलता है आपका जमाबंदी पंजी, तब आपको जाना है इसी चैनल पे जहां पे आप ये देख रहे हैं, इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा और यहाँ आई बटन में भी हम लिंक दे देते हैं, आप यहाँ से भी देख सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा एक पहले से वीडियो अपलोडेड है, जमाबंदी की नकल कैसे निकालें। तब आपको ये रास्ता अपनाना होगा। इस रास्ते को अपनाकर आप अपना जमाबंदी पंजी की कॉपी प्राप्त कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।